पंजाब नशे की गिरफ्त में है। पंजाब हिंदुस्तान का एक ऐसा स्टेट है जहां अक्सर लोग नशे की वजह से काफ़ी परेशान हैं और पंजाब के नौजवानों का एक बड़ा हिस्सा ड्रग्स और दूसरी नशीली दवाइयों की चपेट में हैं। इसी के साथ साथ हाल ही में पंजाब में नकली शराब पीने से सौ से ज़्यादा लोगों की मौतें होने से हड़कंप मच गया है। मरने वालों में सबसे ज़्यादा तर्न तारान, अमृतसर और बाटला इलाके के रहने वाले लोग हैं। लंबे वक्त से चल रहे शराब का अवैध कारोबार का मामला मीडिया में काफ़ी पहले आ चुका था और इससे पहले भी नकली शराब पकड़ी गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी ऐसा बड़ा हादसा पेश आने से इंसानियत के लिए शर्मसार करने वाली बात है। इस मामले में कुछ लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। पंजाब के वजीर आला कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पूरे मामले की जांच के आदेश भी दिए हैं। जिस तरह आज शराब और नशे की वजह से लोग परेशान हैं और अपनी ज़िंदगी गंवानी उन्हें पड़ रही है, और उसी तरह इस नशे की वजह से लोग बहुत से गुनाह कर बैठते हैं जिनका उन्हें एहसास तक नहीं होता। इसीलिए दीन इस्लाम ने कुरान में सूरह मायदा में दुनिया और आखिरत की कामयाबी पाने के लिए शराब से बचने का हुक्म दिया है और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब से किसी भी तरह से जुड़े रहने वाले लोगों पर लानत की है।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।